Jaipur डिस्ट्रिक्ट जेल और सेंट्रल जेल में लगातार कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद प्रदेश की सभी जेलों में रैंडम सैंपलिंग शुरू हो चुकी है। Jaipur में रामगंज के बाद डिस्ट्रिक्ट जेल में सबसे अधिक मरीज एक साथ एक जगह मिले हैं। Jaipur के डिस्ट्रिक्ट जेल और सेंट्रल जेल में अब तक करीब एक सौ पचास कोरोना पॉजिटिव मिल चुके हैं। ऐसे में बड़ी संख्या में जेल में कोरोना संक्रमित मिलने के बाद चिकित्सा विभाग ने कैदियों के लिए जेल में ही दो बैरक खाली करवाकर आइसोलेशन वार्ड बनाकर आइसोलेट किया है। साथ ही गंभीर बीमारियों वालों को एस एम एस अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। ऐसे में Jaipur जेल में पॉजिटिव मिलने के बाद प्रदेश के अन्य जेलों की जेलों में भी कोरोना की जांच शुरू हो गई है, ताकि समय रहते कोरोना संक्रमण को रोका जा सके।
देखिए, ये बहुत चौंकाने वाली बात सामने आई है कि जिला जेल जो Jaipur की है उसमें छह केस पहले पॉजिटिव आए, फिर एक सौ बाईस और आ गए, एक सौ अट्ठाईस केस पहले दिन में आ गए। तो वहां पे अलग से एक बैरक को आइसोलेशन बैरक बना के और ये जो पॉजिटिव केसेस हैं उनको वहां रखा जा रहा है। जिनमें कोमॉर्बिडिटी है उन लोगों को वहां से उठा के एस एम एस में भर्ती किया गया है और राज्य की तमाम जेल वहां भी रैंडम सैंपलिंग की जा रही है और इन कारणों के बारे में पता लगाने की मुख्यमंत्री जी ने निर्देश दिए हैं कि वे जेल में रहते हुए ये संक्रमण वहां कैसे पहुंचा। ये तमाम चीजें हैं जो चिंता।